दोस्तों, हमारे solar system का एकमात्र नोन स्टार यानी कि हमारा सूरज अकेले ही solar system के टोटल मास का 99.86% ऑक्यूपाई करता है। जबकि अगर बात करें हमारे पृथ्वी की तो ये solar system का पांचवा सबसे बड़ा प्लेनेट है। फिर भी हमारा प्लेनेट इतना छोटा है कि ये सौरमंडल के टोटल मास का सिर्फ 0.0003% ही है। अगर हम सूरज और हमारी धरती को कंपेयर करें तो हमारे सूरज का डायामीटर 13.9 लाख किलोमीटर्स है, जो कि हमारे धरती के कंपैरिजन में 109 गुना ज्यादा बड़ा है और इसका मास 1.9 × 10^30 किलोग्राम्स है। इतने मास में हमारी धरती के जैसे 3,30,000 ग्रह आसानी से फिट हो जाएंगे। मतलब यार सीधे सीधे कहा जाए तो हमारे सूरज के सामने हमारी Size वैसे ही है जैसे हाथी के सामने चींटी की। लेकिन क्या हो अगर ये चींटी हाथी बन जाए तो? मतलब अगर हम अपने धरती के Size को 3,30,000 से गुना कर दे तो क्या होगा? क्या होगा अगर हमारी धरती सूरज के Size की हो जाए तो? आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं। तो हेलो गाइस, मैं हूं kaushik और चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। दोस्तों, हम में से ज़्यादातर लोग अक्सर ये कंप्लेन करते रहते हैं कि हमारी धरती इतनी छोटी क्यों है। मतलब अगर हम कोई जुपिटर के Size के प्लेनेट पर रह रहे होते तो कितना बढ़िया होता ना। तो चलिए आज हम आपके लिए पृथ्वी की Size को 3,30,000 गुना बढ़ाकर उसे सीधे सूरज के Size का बना देते हैं। अब तो आप खुश होंगे ना। लेकिन वेट, यहाँ एक ट्विस्ट है। यहाँ हम केवल धरती के Size को ही इंक्रीज करने वाले हैं, लेकिन यहाँ अवेलेबल रिसोर्सेज को नहीं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हम किसी दूसरे प्लेनेट पर तो जा नहीं रहे हैं, हम यहाँ अपने ग्रह को ही ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। ऐसे में हमारे रिसोर्सेज के साथ छेड़छाड़ करना सही नहीं होगा। दोस्तों, हमारे धरती का 71% भाग पानी से घिरा हुआ है। अब जैसा कि हमने पहले ही माना था कि हम रिसोर्सेज के साथ छेड़छाड़ नहीं करने वाले, इसलिए Size को इंक्रीज करने पर पानी उतनी ही रहेगी। अब अगर ये पानी धरती के 71% भाग को ही घेरती है तो अब बड़े बड़े समुद्र ऐसे लगेंगे जैसे तेज बारिश आने पर बाढ़ का पानी सड़कों पर आ गया हो। नदियां ऐसी लगेंगी जैसे बारिश के बाद गड्ढे। अब आप सोच रहे होंगे कि यार इनको चाहे जितना भी स्ट्रेच कर लो, पानी तो अब भी उनमें उतना ही है ना, तो फिर टेंशन लेने वाली क्या बात है। लेकिन यहाँ टेंशन लेने वाली कोई एक रीजन हो तो बताओ ना। यहाँ आपको ढेर सारे प्रॉब्लम्स आने वाले हैं। अगर आपने बचपन में थोड़ी बहुत भी science मन लगाकर पढ़ी है तो आप जानते ही होंगे कि सरफेस एरिया इंक्रीज करने पर इवेपोरेशन का रेट भी इंक्रीज होता है। मतलब जब हम वाटर रिसोर्सेज के एरिया को इंक्रीज कर रहे हैं तो सूरज की डायरेक्ट हीट भी ज़्यादा एरिया में पड़ेगी और पानी भी भाप में ज़्यादा बदलेगा। इन सब के बीच पानी में रहने वाले बड़े बड़े जीव जैसे कि वेल्स और शार्क्स तो बोट की तरह हो जाएंगे। मतलब इनका आधा शरीर पानी में होगा तो आधा पानी से बाहर। सूरज की ज्यादा हीट पड़ने के कारण पानी का टेम्परेचर हाई हो जाएगा और समुद्र की गहराइयों में रहने वाले कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हमेशा के लिए धरती से विलुप्त हो जाएंगे। अब ये इफेक्ट सिर्फ पानी में रहने वाले जीवों पर नहीं पड़ेगा, बल्कि जमीन पर रहने वाले जीव भी काफी परेशान होने वाले हैं। अब जाहिर सी बात है कि जमीन का एरिया बढ़ने पर वो भी अच्छी खासी स्ट्रेच होने वाली है और इसके कारण लैंड और वाटर के बीच की डिस्टेंस बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। ऐसे में जमीन पर रहने वाले जानवरों को पानी तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा और वाटर रिसोर्सेज के आसपास ही अपनी ज़रूरत की सारी चीज़ें ढूंढनी होंगी। वैसे ज़मीन पर सिर्फ जानवर ही नहीं रहते, बल्कि हम इंसान भी तो रहते हैं। दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन ये बात तो क्लियर है कि हम इंसानों को जानवरों के कंपैरिजन में ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी। वेट, क्या? शायद आप में से कई लोग तो अभी तक ये सोच रहे थे कि इंसानों को रहने के लिए काफ़ी ज़्यादा एरिया मिल जाएगा, प्रॉपर्टी के रेट्स गिर जाएंगी, भीड़ भाड़ वाली जगह खत्म हो जाएंगी और हर तरफ आराम ही आराम होगा, जगह ही जगह होगी। वेल, ऐसा तो होगा ही, लेकिन इसके लिए हमें काफ़ी सैक्रिफाइसेस भी करने होंगे। अब जरा आप सोचिए कि अगर हम धरती के साइज को इतना ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो धरती के सरफेस पर सॉइल यानी कि मृदा की लेयर जो है वो कितनी कम बचेगी, क्योंकि रिसोर्सेज तो लिमिटेड है ना। अब इतनी सी सॉइल से हम शायद ही इतने बड़े पॉपुलेशन के नीड्स को पूरा कर पाएंगे, क्योंकि इस दुनिया में रहने वाला हर एक इंसान डायरेक्टली और इनडायरेक्टली खाना कहाँ से प्राप्त करता है? प्लांट्स से ना। प्लांट्स अपना खाना सॉइल के बिना बना नहीं सकते और अगर वो खाना बनाएंगे नहीं तो कोई एनिमल्स और ह्यूमंस जिंदा नहीं रह पाएंगे, जिसका अल्टीमेट होगा ये। दोस्तों, आज जब आप एक शहर से दूसरे शहर जाते हो तो आपको काफ़ी कम डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है और आपका समय भी काफ़ी कम लगता है, क्योंकि इन दोनों शहरों के बीच का डिस्टेंस अभी काफ़ी कम है। लेकिन अगर धरती सूरज के बराबर हो गई तो दो शहरों के बीच की डिस्टेंस भी दो कॉन्टिनेंट्स के बीच की डिस्टेंस के बराबर होने वाली है। मतलब एक शहर से दूसरे शहर जाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। ऐसे में हमें पूरी दुनिया घूमने का सपना तो छोड़ ही देनी चाहिए। अब मैं आपका ध्यान फ्यूल कंजम्पशन और कॉस्ट की तरफ लाना चाहूँगा। दोस्तों, इस कंडीशन में ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, तो इसमें फ्यूल भी लगेगा और बहुत पैसे भी लगेंगे और ऐसे में हमारे नेचुरल रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से खत्म हो जाएंगे। मतलब यार कुछ भी कहो, प्रॉब्लम्स तो बहुत ज़्यादा होने वाली है। दोस्तों, अगर हमारे धरती का साइज और मास इंक्रीज होगा तो यहाँ की ग्रेविटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। साइंटिस्ट के अनुसार अगर धरती सूरज के बराबर मास की हो जाए तो इसकी ग्रेविटी भी 28 गुना ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। इससे होगा ये कि अगर आज आपका वजन 100 किलोग्राम है तो सन साइज्ड earth पर आपका वजन 2800 किलोग्राम होने वाला है और आपकी बॉडी किसी सुमो रेसलर की तरह फूल जाने वाली है। अब ग्रेविटी ज़्यादा होगी तो टाइम भी स्लो चलेगा और आप ज़्यादा लंबे समय तक जिंदा रह सकोगे, लेकिन इतने भारी शरीर के साथ शायद आपको लंबे समय तक जीना भी पसंद ना आए। इस धरती पर जितने भी ऊंचे ऊंचे माउंटेन्स हैं वो इस एक्स्ट्रा ग्रेविटी का सामना नहीं कर सकेंगे, यहाँ तक कि ऊंचे पेड़ भी गिर जाएंगे। तो चलिए अब अपने स्केल को बड़ा करते हैं और बात करते हैं पूरे solar system में होने वाले प्रभावों की।
दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि सूरज हमारे solar system का 99.86% मास ऑक्यूपाई करता है, लेकिन अगर solar system में सूरज के Size के दो ऑब्जेक्ट्स होंगे तो धरती और सूरज दोनों ही 99% के अबाउट का मास ऑक्यूपाई कर लेंगे। अब इतनी बड़ी धरती तो आज के समान सूरज को चक्कर काटने वाली नहीं है, तो अब धरती और सूरज एक साथ किसी बाइनरी स्टार सिस्टम की तरह परफॉर्म करेंगे। अगर आप बाइनरी solar system के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको उसके लिंक ऊपर आए के बटन पर मिल जाएगी। जस्ट इमेजिन कि सूरज और सूरज के Size की धरती के बीच मरकरी और वीनस का क्या होने वाला है। वैसे मुझे नहीं लगता कि वो हमारे इमेजिन करने के लिए एग्जिस्ट कर पाएंगे, लेकिन अगर बात करें मार्स की तो इन महाशय के पास एक ही ऑप्शन बचेगा कि ये धरती के चारों ओर ऑर्बिट करने लगे, यानी कि हमारी दूसरी चांद बन जाए। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो शायद मार्स भी खत्म हो जाएगी। हमारी एकमात्र नेचुरल सैटेलाइट यानी कि हमारा चांद इतने बड़े पृथ्वी के आसपास एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा और डिस्ट्रॉय हो जाएगा। मार्स और जुपिटर के बीच प्रेजेंट एस्टेरॉयड बेल्ट पर भी बहुत जोर का ग्रेविटेशनल पुल लगने वाला है और धरती पर एस्टेरॉइड्स की बारिश हर दिन हर घंटे होने वाली है। यहाँ तक कि जुपिटर और सैटर्न जैसे बड़े बड़े प्लैनेट्स को भी अपने ऑर्बिट को स्टेबल रखने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। सरल शब्दों में कहें तो पूरे solar system में उथल पुथल मच जाएगी और इसका सीधा सा अंजाम ये होगा कि हम इंसान और यहाँ धरती पर रहने वाले सारे जीव यहाँ जिंदा नहीं बच पाएंगे। तो यार अब मैं उन लोगों का विचार जरूर जानना चाहता हूँ जो पृथ्वी के जुपिटर या सैटर्न के Size का होने का ख्वाब देखते थे। अब आप ही बताओ, क्या आप चाहते हो कि ह्यूमैनिटी पूरी तरह खत्म हो जाए? नहीं ना। तो धरती की जो Size है उतने में ही संतुष्ट रहना चाहिए, क्योंकि घर चाहे छोटा हो या बड़ा, अपना घर अपना ही होता है और बेस्ट होता है। तो इस बात पर एक लाइक करना तो बनता है यार, तो सोच क्या रहे हो, जल्दी से लाइक कर दो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे एक लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करना। अगर आप नए हो इस चैनल पर तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, ताकि आप देख सको हमारे वीडियो सबसे पहले। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।